है दोस्तो नमस्कार मैं अभिने शिर्वास्तवा स्वागत करता हूँ नए वीडियो में दोस्तो क्या आपके पास महिंद्र ट्यो यारी है और आप इसके चार्जिंग की समस्या से परेशान हैं कहने का मतलब यह है कि आप चार्ज करने जा रहे हैं तो सही से चार्ज नहीं हो समस्या का उपाय मैं बताऊंगा और हाँ जैसा कि मैं अपने हर एक वीडियो में बोलता हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किर्पया सब्सक्राइब कर ले ताकि जो भी वीडियो डालू उसकी नोटिफिकेशन आप तक जिससे कि यह समस्या नहीं आएगी तो वो कौन सी बाते हैं जिसका आपको ख्याल लखना है चलिए आपको बताते हैं सबसे पहली बात कि जब आप अपने ए रिक्षा को चार्ज करने जाते हैं तो वोल्टेज का जरूर पता लगा ले कि वोल्टेज सही है कि नहीं है क्यों city में सही से voltage का नो होना अगर voltage सही नहीं मिलेगा तो आपकी यह सही से चार्ज नहीं हो पाईगी इसलिए किर्पया voltage की जांच जरूर कर लें दूसरी बात जब कभी आप अपने महिंद्र TRIOI 용 को चार्ज करने जाएं तो आपको अपने display को on करके देखना है उसमें अगर ये symbol आ रहा है विना उसको ठीक किये हुए आपको charger connect नहीं करना है तो चलिए आपको दिखाते हैं सबसे पहले ignition on कर दिया तो यहाँ देखें ये दिख रहा है symbol इसी symbol को हमें पहले हटाना होगा उसके बाद ही charger connect करना है तो हटाने के लिए क्या करना होगा चलिए आपको बताते हैं सबसे पहले पीछे वाली बैटरी जो छोटी वाली बैटरी होती है उसके आपको ये दोनो points निकाल देने हैं जो connector है उसके इसको निकाल के अच्छे से गड़ की दोनों को साफ कर लिया भी जैसे connect किया था उसे connect कर देना है दोनों connector को अच्छे से connect करकर ठीक से बिल्कुल ये connect करना है तक हो जाे और connect करने के बाद देख awareness हो दिखाते हैं ये जो softika अब नहीं दिखाई देगा दिखिए यहां आप जो सिंबल है वो नहीं दिख रहा है जो पहले दिख रहा था तो अभी देखा आपने कि अब उस पर वो सिंबल नहीं आ रहा है तो अब आप चार्जर कनेक्ट कर सकते हैं और पावर सप्लाई कर सकते हैं तीसरी बात जब आप charger connect करने जाएं तो इस बात का ध्यान रखें कि charger सही से connect हुआ है कि नहीं अब इसकी पहचान कैसे होगी कि charger connect हुआ है कि नहीं तो जैसा कि मैं आपको दिखाता हूँ यह charger मैं connect करने जा रहा हूँ यह charger connect हो गया यह देखिए बीच के gap नहीं है यह बहुत ज़रूरी है कि आपका यह charger सही से connect होना चाहिए आपका charger सही से connect हुआ है कि नहीं इस बात का पता आपको एक और चीज़ से चलता है कि जब आप connect करते हैं तो display में कुछ second के लिए वो charging symbol आ जाता है और साथी साथ खट से एक आवाज हलकी सी आती है दम बिल्कुल हलकी सी आपको ध्यान से सुनना होगा वो खट की आवाज आए तो आप समझें कि आपका जो charger है वो सही से connect हो गया है तो अब आपको power supply जारी कर देनी है और charging शुरू हो जाएगा डिस्प्ले में आपको देख लेना है कि वो charging indicator है वो blink कर रहा है कि नहीं चौथी बात जब आप charger connect कर दिए power supply कर दिए और चार्ज होना शुरू हो गया है तो 10-15-20 मिनट बाद आप एक बाद डिस्प्ले अन करके देख लें कि कुछ km बढ़े हैं कि नहीं यानि कुछ चार्ज हुआ एक नहीं बैटरी आपकी अगर नहीं हुआ है तो कहीं नहीं को आपको डिस्प्ले में charging indicator दिख रहा होगा ब्लिंग करते हुए यहां गौर करने वाली बात यह है कि उसके साथ अन्य कोई indicator तो नहीं आ रहा है इसको भी जरूर देखें अगर अन्य कोई indicator आ रहा है तो आपको उस पर गौर करना है और इस पर मैंने अलग से वीडियो बना रखी है कि यह charging indicator के आलामा अन्य जो indicator आते हैं डिस्प्ले में उसका क्या मतलब है और क्या प्रॉब्लम है सारा details उस वीडियो में है तो आप उसे जाके देख सकते हैं कि वह problem कौन सी है तो इन पांचो बातों को अगर आप ख्याल रखेंगे तो आपकी जो इरिक्षा है वो सही से चार्ज होगी इन पांचो बातों का ख्याल रखने के बावजूद भी अगर आपकी इरिक्षा चार्ज नहीं हो रही है तो आपको सर्वी सेंटर पे जाके एक बर चेक करवाल लेना चाहिए कि कहीं अन्य कोई problem तो नहीं है लेकिन basic यही 5 चीज़ें जिसको आपको ध मनोबल बढ़ता है और कोई मन में सवाल है तो आप comment कर मुझे पूछ सकते हैं तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक आपको बहुत बहुत नमस्कार